कि असलाम वालेकॉम एमद फोटावरफी चैनल में आप सब को वेलकम करता हूं तो आज को हमारा टापिक है वह है अपर्चर प्रेटी मोड में सिर्फ हम लोग उने अपर्चर की वेली को सेट करना होता है और बाकि दूसरी सेटिंग्स होती है कैमरा फुद बूत करता है जैस प्रेटariumर कराणी कवा इस चैनल करकी प्रेटर की बूत को चाहिक कि करते हम आएगी अपने केमरे को अपफचर लाने के लिए यूजर हैं तो उसमें एवी मौड आता है तो आप उसको एवी मौड पे सेट करने अब हम आचुके हैं पच्छर मौड की उपर यह जो इसकी उपर एफ लिखा हुआ रहा रहा है यह हमारा पर्चर में इसकी सिर्फ वेली चेंज करूं देखें और जो वेली है छेटर आई यह सो केमरा खुद 4.5 अब मैंने आपको कहा था कि जितना ज्यादा कम अपर्चर होगा इतना ही ज्यादा हमारा बेग्राउंड बुलार होगा तो अभी मैं तीन क्लिक्स दोंगा एक लूंगा पर्चर 4.5 पे एक 5 पे और एक 5.6 पे दिखते हैं कि जो हमारा बेग्राउंड है वो किस आए स्पर्चर जैसा कि आप तेख सकते हैं अपर्चर 4.5 पे घंच से पहरें है उसमें ज्यादा बना आया है ऐसधे स्कुम्रेंड कर दोकिक्ट पे और एक पर्चर एफ 11 पे देखते हैं कि जो हमारा बेग्राउंड है उसमें जो भुला रहे हैं वो कम आ रहे हैं या रहे हैं अगर हम बोर करें जो पर्चर एफ 11 पे पिक्चर क्लिक की की है ईसमें बेग्राउंड बहुत हीज्यादा कम ब्लार हुआ है और पेग्राउंड प्लार हुआ है जब करें जो दूसरे दो पर पर्चर क्लिक की है एफ एट पे और एफ 7.1 पे उनमें बेग्राउंड बहुत ही ज्यादा ब्लार हुआ है अब मैं अपर्चर की वेली के बहुत ही ज्यादा न्क्रीज करने वाला हूं एक पिक में लोगा एक 16 पे एक एफ 18 पे और एक पिक एफ 22 पे देखते हैं जो हमारा बेग्राउंड है वो अब हम गोर करें तो जो परच एफ 22 पे पिक्चर लीगी है उसमें बेग्राउंड टोटली क्लियर आया जब कर जो दूसरी दो पार्चर पे पिक्चर के लिकी के यह एफ 18 और एफ 16 पे उन पर भी बेग्राउंड क्लियर आया है लेकां अपर्चर 22 पे में बहुत ही को मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज आप मेरे चैनल को सबस्ट्राइब करते हैं लाइक करते हैं शेयर करते हैं और बेल आइकल दुबाना मत भूलिए अगर थैंक यू फार वाचिंग